अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें चंद्रु सर आपके लिए चिठी आई है मेरे लिए नहीं हो सकती मुझे चिठी बिजने वाला कोई नहीं आप ही की नाम पर है सर चैन नहीं से किसी कृष्णा मूर्ती ने आपके नाम भीजी है प्रिये चंद्रु मैं तेरा क्रिष्णा ये चिठी लिख रहा हूं हाली में मुझे पता चला कि तुछ जिन्दा है यदि मुम्किन होता तो मैं खुद आकर तुझ से मिलता मैं अब मिनाक्षिपूरं में नहीं रहता अब मदरास में रहता हूं उस हादसे के बार मैं कभी भी मिनाक्षिपूरं वापस नहीं गया मैं अकेले वहां कैसे जा सकता हूं तेरे बिना अपने अरविंद के बिना प्रिफूरं से मिलता अपना अपने य़िंद के लो तो मैं धूद एग उ 실팉 produce के दो थाँ से मिलता अनलो में हांués स HTTP कर लो के गार अपने स undersstaw予 कि अगर हाथ भी लगाए ना तो जान से मार डालूंगा हालाकि अर्विंद तो अबहां नहीं रहता पर उसका बीटा वहां रहता है पता नहीं तो अभी अर्विंद के परिवार से नाराज है या नहीं लेकिन तुझ से कोई नाराज नहीं है इसलिए मैं कहता हूँ कम से कम एक बार तुझे मिनाक्षपूरम आना चाहिए हम दोनों को एक साथ अर्विंद के बेटे से मिलना चाहिए इस दिवाली तुझे मिनाक्षपूरम आना होगा मैं तेरा इंतिजार करूँगा तेरा अपना क्रिश्णा करें दर्वाजे तक तो आ गये हैं अब बस गरीब होने का नाटक कर वो हम पर तरस खाकर हमें पटा के देई देंगे लक्षमी के पास सब्सक्राइब कर अर्विन बेटा देख वो बच्चे कब से खड़े हैं उन्हें भी पठाके देदो नहीं नहीं मैं बिल्कुल नहीं दूंगा कि यह लड़का ना सुनता ही नहीं बच्चों तुम लोग अंदर आज़ा हाँ चल्चल चल्चल बहर चल्चल बहर चल्चल बाग अचब ये बाग गए मुझे वो चाहिए ममी मुझे वो दोन अख मुझे चाहिए नहीं बेटा वो उसका फिलोना है हम नया खरीद लेंगे मुझे चाहिए चुप होजा का ना दूस्वा लेंगे मलती छोटा है पर कितना समझतार ओर इससे देखो बेटा तुम्हारा नाम क्या है बताव ना बेटा الصट दूंवे पूछ रहे हूं तो तुम्हारा भाई क्यों बता रहा है तुम्हें बताना चाहिए ना यह जवाब नहीं दे सकता क्योंकि यह बच्पन से ही सुन बोल नहीं सकता मेरी बंची अपरता यह लड़की पानी में गिरी थी प्ली जारा देखिये नहीं से हुआ है अमरीटा इंजेक्शन दाउजली अमरीटा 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 अपने बच्ची को वह ठीक हो जाएगी उसे कुछ नहीं हो आए तुम शांत हो जाओ दोक्तर उसे ठेक रहे ना सवित्री तुम चुप जाओ तुटील तो है ना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो स्साच कर दो कर दो कर दो अ कर दो कर दो झाल artistic ऑ globalization में हलुर में ही chi प्रिक्षा चलाने से पहले तू हवाई जा चलाता था क्या इतनी तेश चलाएगा तो कोई यात्री तेरा टपक जाएगा तेरी द्राइविंग देखके नहीं मीटर देखके टपक जाएगा कौन है पता नहीं कोई भिकारी आया हुआ है सुबह सुबह कटोरा लेके आ जाते हैं क्या चाचा जी मैं हूं इतना सुन्दर भिकारी होता है क्या हाँ बिल्कुल सुन्दर भिकारी तुम चुप को रोजी अच्छा क्रिश्न तुम तो नौकरी के लिए चिनने गये था ना क् डून डून के चपल घिस गया चाची ठहक हार के मामा को जोईन कर लिया बहुत अच्छा किया वैसे तुमारा चाचा क्या करता है वो भी नौकरी ढून रहा है इसलिए मैंने भी उनको जॉइन कर लिया दो दिन की छुट्टी भी मिल गई मुझे अरे भिकारी नौकरी मिली नहीं यह तो छुट्टी काहे की मना रहा है अरे देख न एक बार नौकरी मिल जाए फिर महिने बर की छुट्टी लेकर आऊंगा मै यहीं कहीं नौकरी ढून लो न और चाहो तो तुम यहां रह सकते हो अरे नहीं मा मेरे मामा को मकान माली के बंगले में पेंटिंग का कॉंट्राक्ट मिलने वाला है फिर मैं बिजी हो जाऊंगा इसलिए अपने दोस्तों से मिलने आ गया कहा है दिखने ही रहे वो मंदिर ग तुम्हें छोड़ने के लिए मेरी ड्राइविंग कैसी है इस जगह का एक भी हर्याली नहीं है तुम्हें यहां लड़किया देखनी है अपते दोस्तों से नहीं मिलना तो है लेकिन तेरा भाई ऐसी जगह पर थोड़ी हो सकता है क्या तुम सच में आज का दिन भूल गए आज चिना की बरसी है उसका श्राद करने वो आया है किसके लिए श्राद्ध है मेरे भाई के लिए वो देखिया आपके दोस्ता है कौन क्रिष्णमूर्ती वो आ गया क्या है यह बाहर क्यों बैठा है अंदर क्यों नहीं आया तू कैसा है भाई पूजा खत्म हो गई क्या है और तू बता कैसा है सब ठीक टक हम है इलो इलो ताता थैया क्या मैंने कहा इलू इलू ताता थैया तूम ने सुना इलु इलु यू ताता थैया मतलब अरे यार इतना भी नहीं पता तुम्हें पार लेंड मेंचन कि displacement दिया पछले इसके बारे में पता करो उसके बाद कॉलेज जा फ्रेंड तुम लोग यहीं रुको मैंने नया टॉपिक सिखा कर आता हूं चलो चलो इलू इलू ताता थाया एक बहुत ही जरूरी चीज है बदमाश अब तक इसने अपना ताता थाया नहीं छोड़ा तुमने तुम्हारी एक क्या है बता वह क्या है कि अमरुता को मैं कौन हूं चंद्रू मैं उसकी भाई का दोस्त हूं ना तो उसे मुझसे दुरी बनाए रकनी चाहिए और उसने ऐससा क्या कर दिया भाई वह मेरे बारे में बहुत सोच रही है और नाजाने क्या-क्या सोच रही है इसका मतलब उसके दिल में तेरे लिए ताता थाया हो रहा है, वो हमारे तोस्त की भेन है, समझा, उसके बारे मैं ऐसा सोचना भी मत, उसे मुझसे प्यार नहीं करना चाहिए, उसे तुम ये बात समझाओ, ये सारी चीज़े गलत है, तुझे क्या लगता है, वो कोई बच्ची है जो समझ अरे वो बड़ी हो चुकी है, अपना भाला बुरा समझ सकती है, ये सब जवानी कासा रहे है, पता नहीं जवानी कासा रहे है या कुछ और इसके बाद वो मुझे ऐसी फिलिंग लेके नहीं मिलनी चाहिए, अच्छा बाबा, ठीक है, तुने मुझे बता दिया ना, लेकिन काम तो हो गया समझो, लेकिन कृष्ण मूर्ती सर ने जो कहा है, वो बात सच्छा है, जा तुझे माफ किया, कृष्ण मूर्ती ही कह दे, वो आ रहे है, इसके समने कुछ मत कहना, हाई, हाई, क्या खिचली पका रहे हो तुम दोनों, कुछ भी नहीं, ऐसी, नया चश्मा क्या कर रहे हो तुम लोग, यार, सोशल वक करने दो उन्हों को बुरा लगेगा, घर में जरूर लगेगा, चल अब, उसका हाई किता शॉफ करती है, ना, चलना, इक्स्क्यूज मी, येस, क्या मुझे किस मिल सत्ती है, क्या, कासम से कल रिटन कर दूंगा, जी, बत्तमीज, है, भराई का जमाना ही नहीं रहा, अचा, ठीक है, मैं दे देता हूँ, तुम वापस कर देना, क्यूलिटी के बिलकुल परक नहीं है, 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 वहाँ पर तो देख, ए, कहीं भी शुरू हो जाता है तू, अरे मैं क्या करूँ, जहां भी देखता हूँ, लड़के टपक पड़ती है, तो उन्हें देखता क्यों है तू, अगर लड़के लड़कियों को नहीं देखेंगे, तो कौन देखेंगा, तू, तू ही उसे पिकाड रहे, ब्रहमचारी इलु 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 ओयु शुरू कर देना, मेरे शेर! इलु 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 ताता थखीया है तूँ मेरे पास क्या है और मैरे पास इलु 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 ताता थाहए लगते की, आप अ नत्युन आच hen होती बिननास बोलो कहा चले पिच्चर देखने या आइस क्रीम खाने तुम अर्विंध हो ना और वो चंदू और कृष्ने मुर्थी है ना हाँ पर तुम हमें कैसे जानती हो हम अम्रुता की क्लासमें से तुम्हें हमें पहचाना नहीं हम तुम्हारे गर अम्रुता के साथ कितनी बार आए हैं तुम्हें याद नहीं है वो अपने बारे में कुछ बता रहा हुना है देखना देखना है इलु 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 ताथ है या आजाओ अटो रुख रुख किदा जाना है जाननो मिले चल भी यह अटो लेकर नो दो गया रहा हो गया ए यह क्या पागलपन है कहां है आपका लाडला बेटा कहां है वो चुपकर बैठा है क्या तुझय क्यो रून रही है उसे मिरा भाई है ना वह से प्यार से गले लगाना चाहती हूं अरे इससे क्या हो गया आज ये पागलु क्यों हरकते कर रही है हस रहे हो तुम आपका बेटा पागल हो गया है इसे नहीं चुछती मैं सावित्री जवान बेटी को इस तरह क्यों मार रही है यूँकि अपने भाई के बारे में अनाप्शना बोल रही है इसलिए ना तो वो मेरा भाई है और नहीं मैं उसकी बेन बेटा ऐसे तरे भाई ने जो इतने गुस्से में है आपको बता है उसने मेरी फ्रेंड्स के साथ कितनी बत्तमीजी से बात की है बता है उसने आज उन्हें आइसक्रीम खाने के लिए मूवी देखने के लिए और होटेल चलने के लिए इन्वाइट किया कि आज तक कॉलेज में किसी ने मेरे बार में कमें गलत नहीं कहा पर आज उन सब के सबने मुझे शर्मिंदा होना पड़ा और यह सब उसी की वज़े से हुआ है ठीक है ठीक है रोना बंद कर आने दो उस लफंगे को बताता हूं मैं उसे इंद झारी इसकी तस्वीर होऊँ रही इसकी सिर्पे मुझे क्या चल रहा है ठ्रaley में अमरुटा से शिकायत कर दोगी इसलिए तो आग बबूला हो रही है अब वो मुझे छोड़ेंगी नहीं तो फिर तो डर क्यों रहा है तेरी बेहन है वो जाकर सामना कर उसका हम बाद में आएगे कहां जा रहे हो तुम लोग तुम्हारा दोस्त मुसीबत में और तुम लोग पतली कली से भाग रहे हो दोस्त इन दोनों को पढ़ा के बेचाया आप छोड़िये मत जरा सामने जरा उदर जो अरे तुझसे भी कह रहा हूं बस टेंड में क्या हुआ था आज गायाई और घास खाकर चली गई है मैंने पूछा अर्विन ने क्या था अर्विन उस बचारे ने कुछ नहीं किया उसने अर्विन कैसे चुप रहता तुम क्यों दोहरा रही हो यह सब इसका मतलब कुछ बुरा ही होगा बुरा मतलब चाचा अरे बहुत बुरा मतलब है इसका सुनिये गा तो कानों में से धुआ निकलने लगेगा उन लड़कियों ने अमरिता से जूट कहा क्यों कहा कि नहीं अरकाना तो यह बात है दादी आप भी तुम चुप रहो अमृता अगर लड़किया खुझ से अच्छ करके कोई फायदा नहीं मैं उसकी बहन हूं और मेरी फ्रेंड्स के साथ लिमिट में बात करनी चाहिए थी और तुम क्या कर रही है अमृता अपने भाई के लिमिटेड दोस से लिमिट क्रॉस कर रही है जनाब आप थोड़ी देर अंदर आएंगे येस ये क्या तुमने लेकिन पिटेगा जरूर अरे कृष्ण मूर्ती मेरी बात का गलत मतलब मत निकालना यह जो ताता थाया वहिया करते हो इसका मतलब क्या है जाए कृष्ण करें या डूब रही है नई और करेंगे ताता थाया तुमने दर्मजा क्यों बंद किया तुम हमारे रिष्टे के ब मेरी तरफ देखो क्या तुम भी मेरे भाई की तरह लड़कियों का पीछा कर रहे थे तुम्हारी चान ले लूँगी निकलो तुम क्रिश्णा को हमारी सारी बाते बताते हो ना तो यह भी बता दो तुमने गाना क्यों रोक दिया अमरेता गाउना अपने अंदर के दर्द को बाहर निकलने दो क्या दर्द किस बात का मैं तो खुशी में गा रही थी यह क्या कह रही हो मुझे तो लगा तुम दर्द में गाना गाती हो क्या तुम सपना देख रहे हैं क्यूं मैं सपने नहीं देख सकती तुम क्या कोई भी सपना देख सकता है लेकिन आपको यह पता होना चाहिए कि सारे स अपने सच नहीं होते हैं यह तुम क्या कह रहे हो जो कह रहा हूं सच कह रहा हूं अपने चंदु का एक लड़की के साथ टाका भीड़ा हुआ था बिना शादी के ही ताता था यह कर लिया था तोनोंने अब वो मा बनने वाली है अरे भू लड़की कोई और नहीं है सिंगम पट्टी के सिंखानिया की बेटी महाईश्वरी तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा ना मुझे भी विश्वास नहीं वाता लेकिन सच पता चलने के बात मैं उस्थों के बास का मूह नहीं देखना चाहता इसलिए मैं जा रहा हूं बेहतर हो घत तुमसे भूल जाओ कि मैं चलता हूँ आधर्णिया राज सिंखान्या महद है विनाक्षी पुरम जज के घर में रहने वाले चंद्रू को आपकी बेटी महिश्वरी से प्यार हो गया है चंद्रू आपको बिना बताए आपकी बेटी का अभरन करने वाला है क्यासे गाड़ी चला रहे हूँ अर्वंद भाई अर्वंद भाई अर्वंद भाई भाई कुछ लोग चंद्रू को बुरी तरसा माररे है प्याँ अर्व अर्वंद भाई औाइए करो! अरे क्या करे हो तुम यह है क्या आखिर नागवन देंगा टो यह एपट्रोल है जल्दी बहार हो यह आपकी कार में पेट्रोल डाल रहा है कौन है सर फिरा कौन है तो तेरा बुरा वाक्त जो आप से शुरू हो रहा है पक्लो इसको यह इरविन क्या कर रहे तू पागल हो गया क्या नहीं मेरी बात सुन ऐसा पर बेगद है अरे क्या कीया तुने चल चल निकल अर्य यह क्या अर्य गनत आदमी पर तुने हाथ उठाया कि मेरा तोस्त है हां इन्टा गर इस पर उगली भी उठाई ना तो तेरा फूरा घर चमाक कर रख दूगा समझा क्या है कि आर्वेंद और चंद्रो दोनों ने मिलकर सिंघानिया के घर में गुश्करून की गाड़ी जलागी है कि क्या हुआ कि मैंने सिंघानिया से बात की एसपी ने भी उसे बहुत समझाया जब मैंने का उसे नई कार खरीद कर दे दूँगा तब जाकर वो चुपवा चंदरू एक अच्छा लड़का है और हम सब जानते हैं कि उसने कुछ भी नहीं किया होगा पर ये कुई ज़रूरी तो नहीं कि दूसरे भी हैं सोचते हो ये देखो चंदरू के बारे में उन्हें किसी ने ये लेटर लिखा है क्या है ये बेना सोचे समझे तुमने चंदरू के बारे में इतनी गिरी हुई बाते लिख दी ऐसा क्यों किया क्यों उस बेचारे पर खलत इल्जाम लगा है जूट तुमने ये जूट नहीं है बिल्कुल सच है उसने लड़की को धोका ही नहीं दिया उसकी जिंदगी भी कि यह मैंने कह रही हूं तुम्हारे दोस्त कृष्णा ने मुझे बताया तुम यह जूट लग रहा है तो तुम खुच जाकर उसे पूछो तुम सचाई चांच आओगे ज़रूर पूछूंगा अभी जाकर पूछूंगा अगर उसने साबित कर दिया वह निर्दोश है तो चंद्रू मम्मी पापा को डर है कि सिंघानी हमारे साथ कुछ भी कर सकता है इसलिए कि कुछ दिनों के लिए हम शहर छोड़ कर चले जाए करक्ट है जैसे कि अंकल ने कहा था दादा के घर जा सकते रामेश वरम में अरे रामेश वर जैसी जगा बुढ़ों के लिए है हम ल देख देर एड्रेस कहा है गोपाल कोन है दूद ले दो मैं ही हूँ गोपाल दूद लाया हूँ जल्दी से बरतन लेकर रहे है तुम रुक क्यों गई? मुस्कुराओ ना जानू? ओ जानू तेरे चेहरे से नजर नहीं हटती नजर हटा के गले लगालू क्या जानू डर क्यों रही हूँ ओ शकुनी मामा से डर रही हूँ उसकी तुम्हें बैंड बजा दूँगा उस जेरी ब्लॉसम को औरत की सैकॉल जी क्या पता? आऊ ना तुम्हारे अध्रों को चुम सकता हूँ मैं गंडे में गिर गया मुझे बचाओ मुझे बचाओ मुझे बचाओ वहां गंडा कि दर है? जानू मुझे बचाओ क्यों रे गंडे मैं शकुनी मामा हूँ मैं औरतों की साइकॉलजी के बारे में कुछ भी नहीं जानता यह गुलाबी सपने देखना बंदकर और जाकर चाय बना के ले गया चेहरा चमकाय फिरता है दिन रात सपने देखता रहता है काम के न काज के दुश्मन अनाज के सारे निकम में मेरे ही गले पड़ जाते यह देख रूम नंबर दस यह तो करें और यह कौन सो रहा है क्रिष्णा के मामा होंगे चायद मामा सुनिये ना कौन है क्रिष्णा है क्या वंदर सो रहा है जाके उससे मिलो चलो कि वह देख कूम करन सुबह हो गई और अब तक हराटे मार रहा है एक जोर की लाथ मारता हूं उसको छोड़ना है अरे रुक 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 उसको अभी मत उठा हमें देखेगा तो खुशी में चिलाने लगेगा और इसके मामा डिस्टर्ब हो जाएंगे आ जैरेडिया मामा खटिया के साथ कहां गय भोग है मामा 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 मॉह तुनिने इनके खटिया को देखा हो तो तरफ गय हूंख बाताम मुझी लगा कि तुम थे उनकी ठीक नहीं रहे क्या मंनग ऐ ले श्तरू पहले गया मॐन बांग को चुछ किर मुझ रहे तै जरूर पै सुन तो यह बैग लेकर घर जा और मामा जी के साथ बाच्चित कर मैं थोड़ी धिर में इसकी धोलाई कर गया तो इसे नहें लाएगा तू अरे नहीं बड़े प्यार से उठा कर लाओंगा तो फिर वो कौन है के चंद्रू तू यहां क्या कर रहा है अरे तुछे समझके हम दोनों ने किसी और को ठाया और मोटे तू यहां गूंगे तूने मेरे मामा को उठा लिया तो फिर यह कौन है यह इसका मामा है कि अधिज्वागों ने सकत्रम टू यह वह वह अधिए अधिनके के मात चुछ वोलते क्या कि अनुम्हाँ मेंगे तूर्व नामिन कले निकले मां प्रूल से शलता फुल्ड़ा ने जिसका स्वाइब तेरी हिम्मत कैसे हुई तु मुझे पारने की कोशिश कर रहा था तुझे नहीं छोड़े चल्दी आओ चल्दी आओ इसको मारो चल्दी आओ बारो इसे अरे रुप जाओ सुनो मर जाएगा ये पहले इसका चेहरा तो देखने दो कैसी है ये भोली सूरत दिखा दे बेटापना चेहरा दे ना चेहरा ये क्या है अरे बाबरे ये इसका पिछवाडा है सिर कहां है उसे ढूंड़ो आ चलो जल्दी तेरी इतनी हिम्मत कि तू मुझे मारने की कोशिश कर रहा था बिल्कु चुप रहा हूं पक्वास की बाते बात करें क्या कहां मैं तो तुम्हें बचाने के लिए आया था तुम्हें किटनैप करके लोग ले जा रहे थे इसने अपनी आखों से देखा है सही क्या रहे है व तुझा इस सबक सिखाने आया हूं वो तो तेरी किसमत अची ती जो तेरा मामा हाथ में आ गया अरे लेकिन मैंने क्या किया है मैंने क्या किया तूने सिंगानिया की बैटी और चंदुरू के बारे में घलत बाते क्यों बताएं वह तुम लोगों ने उसे सच मना मैंने तो ऐसी मजा किया था उसके साथ लिप सोब अरे क्या कर रहा है अब क्या जान लेगा इस टी पांगल हो गया सारे फसाद की जड़ यही तो है, तेरी और सिंगानिया की बेटी के बारे में इसी ने बॉल-बॉल के अमृता के कान भरे, तभी तो उसने सिंगानिया को लिटर लिखा और हब बोलता है कि मजाख कर रहा था, दिल तो करता है इसी समंदर में ढुबा के से मार दो यह बोलना इसे कि मुझे समग दर में फेग दे तू खामोश क्यों खड़ा आए यह सब तेरे कहने पर मैंने क्या बताता क्यों नहीं है तू इसे तुम्हारी बैन ने सिर्फ तुम्हे उस चुठी के बारे में बताया और कुछ नहीं बताया उसने यह नहीं बताया कि सिंगानिय की बेटी से अकर इसकी शादी होती है तो उसे क्यों परिशानी है मैं बताता हूं तुझे सारी हकिकत तेरी बैन इससे प्यार करती है इसे किसी और औरत के साथ वो नहीं देख सकती लेकिन इसकी सोच उससे बहुत अलग है इसका मानना है कि एक दोस्त की बेंग के साथ प्यार करना अपने दोस्त को धोखा देना है इसलिए इसने उसके प्यार को नहीं अपनाया इस ने उससे कहा था कि ये सारी बाते मैं उसे बताओ, मुझे भी ये सही लगा, इसलिए मैंने वो जूट उससे कहा, ताकि तुझे ने लगे कि इसने धोखा दिया लेकिन अमृता को ये बात समझ में नहीं आई सिर्फ इसे उसके मन से निकालने के लिए मैंने ये जूट कहा और ये क्या सिर्फ अपने दोस्त के लिए तु मुझे मारना चाहता है ना तु फिर मार डाल सिर्फ अपनी दोस्ती के लिए बैए कुर्बानी देने को तैयार हूँ तैयार हूँ मैं बिना सच्चा ही क्या है ये जाने मैंने तुछ पर हाथ उढ़ा दियो मुझे माफ कर दे यार हम्रुता से जो गलती हुई है उसके लिए मैं तुछ से माफी मांगता हूँ अरे तिर जैसा नेक और शरीफ लड़का पाकर सिर्फ हम्रुता ही क्या पूरा परिवार खुश हो जाएगा है मेरे लिए जिन्दगी में दोस्ती से बढ़के कुछ भी नहीं है और अगर भगवान भी बीच में आ गया ना तब भी हम यह दोस्ती नहीं तोड़ेंगे यह आप इसे इतना धार क्यूं कर रहे हो बेंटिंग छोड़के घसाई के धंगा शुरू किया है क्या यह बकरा काटने के लिए नहीं इंसान काटने के लिए किड्नेपर्स की बोटी बोटी कर दूंगा सुन तुम लोग यहीं पर वेट करो मैं अंकल से ज़्दर बात करके आता हूं ठीक है अरे कृष्ण भाई आपको कुछ पता चला बॉस ने मेरी सेलरी बीस रुपे बढ़ा दिया यह अदमी मुझे फोटी आख नहीं सुहा था और मामा ने इसकी सेलरी बढ़ा दी मामा मामा आपने उस कामचोर की सेलरी 20 रुपे बढ़ा दी जबकि हमें फ्री में काई काम करन बिना सेलरी के काम करते हैं हमें काम करते हैं सेलरी वालों और बनुक्त कर पत्ता अप्रेंटीस वालों को रख लेते हैं और मैंने मना प्किया उन्हें बिलकुत लेकर आओ लिकिन एक श grow playing नहीं चाहिए मैं मान गया उसी तरह खाने रहने पहनने के लिए मैंने दूंगा यह तुम मान जा मां इस बता हम लोग कल कहा काम करने वाले हैं रहने क्या इंद ग। 번 varied तो तुमने लेकर आओ जमक रहे पॉलिस किया क्या बख रहा है क्या सब्सक्राइब बॉस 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 क्या हो गया बॉस वो किर्णेपर से यहां पर आगा है बॉस वो फिर से आगे ऐ वो बॉस वो पेड़ के नीचे ख़ड़े हों कि आपको के नैप करने का प्लान बना रहे है जोड़ मुझे तू मुझे बचाने के बजाए उन्हें दिखाना चाहता है मैं यहीं पर रुखता हूं तू एक डंडा लेकर उन लोगों के पास जा अगर तू मुझे पकड़ने आते हैं तो जल्दी से आकर मुझे खबर दे जा क् से डंडा यह ठीक रहेगा यह ठीक है अब शैदान तू मुझे पीचे साकर क्यों डरा रहा है मैंने कि आपने यह रावन के दर्वान के इतना कटार लेके क्यों खड़े हो एक तो इतनी मेंद से दू एप्रेंटिस लेकर आया हूं कहां है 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 इधर आ तुम लग अरे मामा उदर क्या देख रहे हो कटार लेके क्या हूँ पंचार हो गया है क्या कि है है हाँ कहां चले गए कि सुन चुजे इस डंडे को अच्छी तरह से पकार एक ही जटके में उन्हें खतम करते हैं लेकिन किसे जल्दी से आजा और यह प्रेंटिस यह है लत्फन के अरे आप्रें पूरी थेरी समझा रहा है तू है इसके कहने पर नौकरी मिली है तुम्हें वह जैसा ही तुम्हें दिखेंगे उन पर सीधे हमला बोल देना अपने आपको साबित करने का अच्छा मौका है चलो आजाओ है है यह यहां नंसे क्या अचाहते है यार पता नहीं कि आरं अब नौकरी चाहिए तो यह सब करना पड़ेगा ह lleg को अदे वह दूनों बउस का पीछा कर रहें बोस को पता ही नहीं है कि इसके पहले यह बॉस को खतम करें मैं इन दोनों को खतम करदोंगा वो रहा किद्ने पर रुख झाल ओने कर लें कि भापरे कहीं इनोंने बॉस को खटम तो नहीं कर दिया इस तरह तु अमसे बच नहीं सकता अरे अप्रेंटीस तेरा ध्यान का आँ है आजाओ बीटे आजाओ तुम दोनों ही थे नहीं जिन्होंने मेरे बॉस को किड्नैप किया था और आज तुम दोनों मुझे और मेरे बॉस को मारना चाहते हो अब तुमारा खेल खात्म अरे इस तरह देख क्या रहे हो तूट पड़ो इस फर फोड़ दे चांदो तुम लोगों ने इसे क्यों मार दिया इन्होंने तो बोला तूट बलो अरे बेवकूफ मैंने किन्नेपर को मानने के लिए का था तुमने इसे मार दिया अरे वही जो उस दिन मुझे खटिया के साथ उठाकर लेकर गए थे इसी ने मुझे बताये था कि किड्ने परसाये हैं और तुम लोगों ने इसे ही मार दिया अप्रेंटिस कहीं के गोपाल गोपाल चल उठा मेरे लाल गोपाल गोपाल तुझे चोड़ तू नहीं लेगी न आप कौन है भाई क्या होगे तुम्हें यह आपकी बीवी कैसे हो सकता है कौन से नस्पर मार दिया इसके अरे मैं तेरा बॉस हूं नन्यलाल और यह कृष्णमूर्ति है और तेरा नाम है गोपाल तुमेरा नौकर है यह दोनों कौन है इनके बारे में पूछ रहा है अरे यह दोनों गये गुजरे भूखे प्यासे अप्राइंटिस हैं यह हमारे साथ फोकट में काम करते हैं अरे बेवकूब कोई ऐसे ब्रेक लगाता है गिर जाता तो मेरी होने वाली बीवी का क्या होता है क्या है रहे चोर क्यों बच जा रहा है तुझे पता है पेंटिंग वाले लोग आ रहे हैं तो तुने गेट खोला क्यों नहीं बे चल खोल अब अंदर खींच ना लॉरी का ड्राइवर कहता है बेल गाड़ी चलाने के लायक भी नहीं है तू बात करता है रोग ले रोग ले अरे सब लोग बहुत ध्यान से सुनो यह एक राज महल है यहां पर रहने वाले लोग खांदानी रईस हैं इनकी महरबानी हुई तो हम भी रईस हो जाएंगे तुझे तमीज नहीं है कि किस जिके कैसे पेश आते वो लोग क्या सुचेंगे अब सुन हम सब को यहां पर बहुत ही शराफत से पेश आना है और अपना काम शानती से करना है समझ गया है ना इतन शोर क्यों मचा रहा है अरे मैंने अब ही बताया ना कि कॉन्ट्रेक्ट बहोती मुश्किल से मिला है ल क Urban का on output है करना है क्यूंसी चीज कहां रखते वंदर की तरह कुछब ही कहीं रखते और मुझे सताते हो ऊपर से यह अप्रेंटिस वाले भी आ गये देख क्या रहा है चल काम पे लग गदा कहीं का तेरा मामा बिना बाद के बहुत डाटता है हम जा रहे हैं सब कुछ बताया नहीं था तुम्हें नहीं हमें एक महीने तक रुखना चाहिए एक महीने डाट गाओ मुझसे नहीं हो गए सब चलो कम से कम 15 तक मिलकूल नहीं ज्या काम पे लग है अप्रेंटिस अपने आपको हीरो समस्ता है पकड़ मैं यार खाली पिले गुस्ता है इस सिल्की सिल्की आगे से ऐसा किया ना तुम मारूं ही तुझे हाई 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 एलू एलू ताता थाई है तुम्हारे पास है मतलब मैं आके बताता हूं है क्या है रुखना और में वापस हूंगा वाए आरे है आपना फुर्या मैडम की टीर आरे है अपना बॉर या क्रण करोन जल्दी से अपनी सामना अगा क्या हूं यहां क्या हूं टीमा क्यों आएक है इस गर की मालके बभनी मैडम यहां आरे है ये मैडम ही इस घर की असली मालकिन है ये दिल्ली से पढ़ाई करके आ रही है क्यों यहाँ पढ़ने के लिए कोई स्कूल नहीं है क्या अरे इस उमर में ये कॉलेज पढ़ने गई जी जवानी में गई होगी पढ़ाय करते करते बुड़ी हो गई हर क्लास में कम से कम चार साल रही होगी स्ट्रॉंग फाउंडेशन हाई अंटी आओ कर में नी बेटा आये चाची ठीक है यार तुम लोग कहते हो दो कुछ दिन यहां रूखी जाता हूं और कोई चारा भी तो नहीं है मेरे भाए सपने देखना बंद कर यह लोग बहुत अमीर हैं यहां तेरा इलू-इलू ताता था यह नहीं चलने वाला वार्निंग देना मेरा काम है अंटी अंकल नीए वह बिसार रहे है वेल्कम वेल्कम टियर पपी बैटा वेल्कम होंगे इस नहीं कर दो तो तो प्यामोंटी नहीं कर दो किस नहीं तो कभाड को यहां से नहीं हटाओगे तो मैं तुम्हें मौर डालूंगा अरे इन्हें कभाड कह रहे हैं हटाव यह सब जहांसे! अरे मर गैगे! खड़े गड़े, लेख क्या रहे हो, जल्दी से हटाव इने! नास पीचे इने मुझे क्यों दे रहा है, ले जाना काई और रख! अरे अप्रेंटिस, तुम्हें अलग से कहना पड़ेगा! जब दी आओ फटाओ ये सब अरे असदर कहा जा रहा है ये सब क्या है ये सब पीने के लिए लाए हो ये पियाने क्या तो सर इससे वार्निश होती है अगर एक मिनट में ये सब साथ नहीं हुआ ना तो तुम्हारे कॉंट्रक्ट कैंसल कर दूंगा मैं नहीं सेर मैं खुदी कर देता हूं अरे ओ बुद्दू कैसा काम करता है जल्दी से साफ करना इसे आप नाराज मत हुए अभी साफ हो जाएगा इसने बुलाया है इन पागलों को किसने दिया है इने पेंटिक का कॉंट्रेक्ट है मैनेजर सुरेश ही डालाओ अजी आ रहा हू अरे भापरे यहतो यहतो इंद्धरी आ रहा हूँAh हमारे योटे यूँए जटेशका मेरे प्हुट्रे इंद्वाम्रा उट्टावसे उट्टावसे द्टावसे इसने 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 और द्टू Wouldn't अजय को लगाँ हुआ करना! हुओ ... श पूट ज भूच echtंचा श जय पूच मह जप ज बूच ड़ इधर आओ इतना क्यों हस रहे हो देखिये ना है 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 मैं तुम से कुछ पूछ रहा हूं और तुम हो कि हांसे जा रहे हो तुम है तो तुम लोग वह सामान नीचे रखो है सुरेश यह सारे सुटकेस इसे उठाने के लिए कहो जाकर पदमीनी के रूम में रखो और है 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 सुरेश रहें अंदर आने के जुरूत नहीं इसे यही रख दो है थोड़ा हाथ लगो मैं खोदी निकाल लूँगी हुँगी झाल कि अरे बापरे मजबूर यह करना पड़ेगा मुझे माफ कर देना कि चिलाने की आवाज कहां से आए थी कि इस बदमाश को तो देखो कि खड़ो कर देख क्या रहे हो इस बदमाश को पीचो कि इस बदमाश को जिन्दा मत चोड़ो इसे माचा लूँ लगता है कि चोड़ो तुम रुको उन लोगों को अपना काम करने दो तुम नहीं जाओगे समझें के दिया नहीं जाओगे बस अब वगों अब बाहर निकालो इसको जल जल बाहर निकाल इसको चल जल जल बाहर चल उसे खोड़ो जल अब इसको उसने कोई गलती नेगी उसे छोड़ो ब्लीज लिए बात को सुनौ शोक लगा था ऐख डाइव जैसे ओनकर शार आइपादि शोक लागा उसने तो सिरुल मेरे जान बजाई है आइपक ग्रुख से लगा था डाइजा आगए की यह मर गया ना मामा तो कॉंट्राक्ट गंसिल होता है कि अच्छा बचाओ भख्मार रुक रुक रहे थी इसलिए मैंने अपने मूह से उसे दी जान बचाने के लिए इस तरह शुक्रियादा कर रहा हुँ अच्छल यहां से ऐसे लोगों के लिए काम करने की पोई जरुद नहीं है अच्छ शुड़ाने के लिए कहाए खाल उतारने के लिए नहीं आइस्ता से छुड़ाओ भाई ऐसे पेंट नहीं है इनका ओरिजनल कलर है ज्यादा घिस होगे दो चमड़ी बाहर आ तुम अभी तक यहां से गए नहीं कहा था ना अप्रेंटिस के साथ यहां से चले जाओ समझ में नहीं आता क्या रहें रुखने के लिए बोलोगे तब भी रुखने वाले नहीं तुम यहां के जमिदार हो ना जो तुम्हें रोकूंगा अब जल्दी यहां से निकल करम जल जाएंगे सार मालिक मेरी बात मानियेगा मेरा कॉंट्रेक्ट कैंसल मत कीजिएगा अगर चाहते हो कि यह कॉंट्रेक्ट कैंसल नहीं हो तो इसे यहीं पर रहने दो अगर चाहते हो कि कॉंट्रेक्ट कैंसिल ना हो तो इसे कहीं पर जाने मत दो ऐसा पदमीनी माडम ने बोला है इसने मेरी पदमीनी को नया जीवन दिया है इसलिए मैं तुम सब को छोड़ रहा हूं वरना मैं तुम सब को बाहर निकाल देता अरे कभूतर अरे यह क्या है लगता है प्रेम पत्र है चलो पड़ते हैं कभूतर चेठी लेकर आया जारा दिखाना मुझसे जो भूल हुई उसके लिए मुझे मार्फ कर दो तुम से अकेले में मिलना चाहती हूं पदमीनी तुम से अकेले में मिलना चाहती हूं पदमीनी आप मिलना चाहती थी अच्छा हूं था यह किस लिए मेरी जाहन बचाने के लिए छोटा सा तुफा क्या तुम मुझे थैंक्स नहीं कहोगे हूं थैंक्स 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 अल टॉट् देखो क्या है यही देने के लिए बुलाया था मुझे और या यह तो ही रेकी है सम्हाल के रखना सेलरी नहीं मिलेगी तो बेच देंगे बक्वस्पत कर खुद अपने हातों से दी खुद अपनी उंगली से निकाल के अपने हातों से यह कोई मामुली अंगुठी नहीं है यह है प्यार की निशानी है हाई डैडी हाई डैडी क्या डैडी जब हम मिलते तभी आप प्यार चताते हूं इतने लिए उसे एक बार भी आपको मेरी यादनी आए हाई हाई अवसे अब मैं यहां से तभी जाऊंगा जब तुम्हारी शिकायतें दूर हो जाएंगी ठीक है अभी अभी तो आए हो और आते ही जाने की बात कर रहे हो हमेशा की तरह दो दिनों के लिए हो ऐसा नहीं है मा तुम्हारी पोती की धूम-धाम से शादी करने के बाद ही मैं यहां से जाऊं अरे तु क्या उठाने की कोशिश कर रहा है जो इतनी ताकत लगा रहा है यह बहुत भारी है तो हिल भी नहीं रहा है लगता है इसके अंदर बॉम है टिक टॉक की आवाज आ रही है यह यह तो घड़ी है इन्होंने कपड़ा क्यों लपेट के रखाया है ताकि टाइम बाहर जाने पाए इधर इधर यह घड़ी बड़ी कीमती है इस गजनी से इसे बचा कर ले जाओ कहीं और रखो ले जाओ समाल के ले जाना आजा बाई इसे उठाना है एई चंद्रू आजा तुभी आजा अरे जिंगूर कहां चला जया चल उठाते हैं इस बोटल के अंदर क्या है सर्सो का तेल सर्सो का तिल इस लिए वो इसने बोला तेल लाने के लिए तो मैं ले आया यह लो तेल आजा फेक इसे यहां क्यों फेक दिया इसे तुमने बोला भेगने के लिए तो मैंने भेग दिया यहां फेकने के लिए थोड़ी का आता कोई आएगा तो फिसलेगा नहीं और साफ कर इसे चल पागली जिक से साफ कर दूंगा एक रख चोड़ दो भी कितना मज़ा आया ना अब चल इसे उठाते हैं आजें डू अरे मैंने पकड़ा हुआ यह यह क्या तुझे पकड़ता था ना हट क्यों क्या यहां से पकाई ने से पहले तुने इसे उठा लिया तो फिर तुम बोला क्यों ने क्यों कि बॉस ने काया कि काम के वक्त बोला नहीं चाहिए गानी तुम सब यहां पर काम करने के लिए इतनी कीमती घड़ी के टुकरे कर दिये यह आवाज कैसी आई यह यह गड़ी 200 साल पूरानी थी और तुम लोगों ने ईसे गिळा कर तोड़ दिया भागवान 7व का शूकर है इतनी पूरानी है मुझे लगा हि यह घड़ी नहीं थ कमगल तुम्हें इसकी असली कीमत का पता है अपने पूर्वा जो कुई दी हुई घड़ी को आज तक मैंने इतना समाल कर रखा हुआ था अब बताओ इसे कोई खई देगा क्या नहीं अब तो इसे कबाड़ी भी नहीं खरी देगा अरे वो लुके पंठे तु चूप हो जा ज क्या वाज सुनते मेरे पर अपने फिशलने लगते लगता है डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा डॉक्तर के पास जाकर अपने पैरों को नहीं अपनी आखे दिखाओ तेल पर पाऊ रखोगे तो फिसलोगे नहीं तो क्या होगा बेव को इंसान तेल अरे यहां तेल किसे ब कर दो इनका कांट्रेक्ट कैंसिल करके इने फ़रन लात बार के बाहर निकाला और जो सामान का नुक्सान हुआ है उसकी भरपाई तुम्हारा बाप करेगा क्या जब तक पैसे वसूल नहीं हो जाते तब तक यह लोग घर छोड़कर नहीं जाएंगे सबसे पहले तुम वाउचर पर साइन करो उसके बाद देखा जाएगा क्या होता है तुम लोगों ने हाथ लगाया तो हाथ काट दूँगा अरे क्या हुआ अज क्या तुम नहीं सर यह क्या है जो पहले तूटी थी आप जाएए सर जाएए मैं कर दूँगा चिंता मत कीजे चलो निकलो यहां से मैंने निकलो चल्दी निकलो तेरा मोह क्यों लटका हुआ है तुझे अफसोस हो रहा है क्या नाटक करनी की ज़रुव अब जाओ ना यहां प्रोब्लम की कमी थी जो एक और प्रोब्लम में डाल दिया और कैसे लोगों से पाला पड़ा यह लोग क्या करना चाहते तुम भी सब लोगा जल्दी आओ अरे वहां खड़े खड़े क्या देख रहे हो जल्दी आओ ना मेरे पास एए वह तोड़ा इसको जाओ और जाकर फरनीचर निकालो जाओ तुम कहाँ जा रहे हो रुको तुम क्यों रुक है जा ना तक जो तोड़ा काफी नहीं है क्या अगर फरनीचर को हाथ लगाया तो बेट बॉडी जमीन पर होगी उपर जाकर दीवारों के किल निकाल दो जाओ और लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कौन सी किल निकालनी इसे निकालोगे वह सारी किले बेकार होंगी अब जा जल दी लगता है सब मुझे पागल बना के ही छोड़ेंगे दुनिया के सारे निकम में मेरे पास ही काम करने के लिए चले आते हैं अब चलो काम करो वह ब्रश इसे दो यह काम तुम करो और तुम इदर आओ तुम अंदर जाओ इस पर ज़रा ध्यान रखो साफ करना अरे मुझे नहीं नीचे साफ कर अरे जमीन करना कैसे पागल मिले हैं सब मेरी जान लेने पे तुले हैं कि दीवार को दर्थ होगा ना अरे अशी काम करेंगा तो कैसे चुटिगा और से कल अ कि अ अंकल अंकल इनके सर गिरें इनकी सासे उखोड़ रही है जल्दी जाके पानी लेकरा पानी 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 अरे यह गंदा पानी है जाजा के साफ पानी लेकरा अंकल प्रेक्षा मामा जी मामा जी मामा जी मैंने तुम लोगों को इसलिए काम पर रखा था कि मैं दो मैं इसे बचा लूँगा मती मारी गई थी मेरी उसके लिए मैं खुदी चपल मारता हूं इन लोगों पर ध्यान रखना ओके बॉस अगर यह लोग काम नहीं करेंगे तो मैं आपको बता दूँगा क्या बग रहे मैंने ऐसा कहा क्या यह कोई काम ना करें यह ध्यान रखना है लो भाई तेरे लिए कूरियर सर्विस आ गया देख क्या लिखा है रुप्क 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 जा व् रुक रुक जा। thank you है निक गर्मा कर को क्या है यह तुम लग यहां ऑर्टेस्ट्रा करने आई हो यह पेंटिंग करनेyas हमें कोई भी काम करने के लिए मना किया गया किस ने कहा तुमसे ऐसा तुमने कहा अरे अरे मामा ने कहा है अयह सही के रहे वौस नहीं कोई भी काम करने से मना कि एक सब्सक्तेटें पर मुझे नज़र रखती है उसका दिमाग कराब और क्या entertainment आया या मालिक क्या हुआ तुमें यहां पर लेकर क्या आयो अरे इन लोगों ने फिर कोई तुमाश हा किया आया मैंने तुसे क्या का था जान था ना करे और मुझे इन पर नशन रहती है वह आप नहीं थे का था यह इनकी तुम्हें मैंने तुम्हें कोने में चुपचाब बैठनी के लिए कहा था ना अंकल क्या हुआ बैटी आपको बुला रही है क्या हुआ बैटी अभी गाना कौन गा रहा था वह पेंटिंग करने वाला लड़का यह सब टाइम पास कर रहे थे अब वह गाकर तुम्हें परिशान नहीं करेगा कोई परिशानी नहीं वह अच्छा का रहा था उसे को फिर से गाय ठीक है बैटी अब यहां खड़े हो कर दे अब मैं आप लोगों को एक सप्राइज न्यूज देना चाहता हूं पदमिनी यहां आओ मैंने अपनी प्यारी सी बेटी के लिए एक होनहार और काबिल लड़का ढूंडा है और वो लड़का कोई और नहीं मेरे खास दोस्त का बेटा है जो लंडन में प्रैक्टिस करता है डॉक्टर चंद्रमोहन राजा खुश खबरी जल्दी मिलनी चाहिए यह सब क्या हो रहे है चलो निकलते चलो वो सही नहीं है तुझे नहीं चाहती रहे वो वो सिर्फ टाइम पास कर रहे थे तेरे वरना वो सगय के लिए तैयार नहीं होती मुझे ऐसा नहीं लगता जरूर उन लोगों ने उसे बहलाया होगा तू चुपरे अगर उसे बहला कर कहने के लिए बूला गया था तो ऐसे स्टीज पर हस्ती क्या यह बड़े बाप की बेटी अपनी मर्जी से तैयार हुई है मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहती हूँ सब के सोने के बाद तुम मेरे बेडरूम में आ जाना पद मेरी मैंने क्या कहा था देखाना तुम लोगों ने मिलना चाहती है मिलना चाहती है अभी से उसे मिलना तो छोड़ो उसके बाद में सोचना भी पाप है चलो सोजाओ कल सुबह हमें यहां से निकलना है चलो सुने के लिए चल चलो चालाग है उससे मिल लेना चला जाओ उसलिए बाद के रखा हुआ है पाद मेनी मेरा इंतजार करते करते सोबिए तो यहीं पर रुख अगर कोई आया ना तो यह क्या है सीटी बजा के मुझे इशारा कर देना एक बजा के दिखा अरे मुझे मालूम है कि क्या बजाना है मेरे भाई पहले तु जा अब जाना तू बाई चोर चोर बचाओ कोई है पकड़ो पकड़ो चोर भाग्या कोई है यह अक दें हो ऊपड कोई व्याक कि अघा हंप्या इघा भाग्ध हिड्ड हुआ है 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 यह जो है है पैर को गर्दन समझ के फासी लगा नहीं है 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 जब तक वो दोनों यहां वापस नहीं आते हैं है तब तक मैं इसे छोड़ने वाला नहीं है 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 इस बेचारे को क्यों बांद के रखा है तुम्हें मुझ से बदला लेना है ना तो मैं आगी आऊं मुझे बांद दो पर इसे पहले छोड़ दो चलो खोल दो इस लड़के को और अब इस नालायक को यहां पर बांद दो अगर किसे ने तजबी किया न सबकी धच्चे उड़ा दूंगा इससे बांदने से पहले तुम्हारी लाड़ बेटी पद्मिन को बुला उसे यहां पर रसे से बांद दो और तुम्हारे इतने हिम्बत कैसे हो कि हमारे घर में हमारी बेटी पत्मिनी को बादने की बात कर रहा हो तुम्हें तुम्हारी नौकरा नहीं ने देख लिया इसलिए उससे बचने के लिए यह सब प्लान बनाया और बेचारा मेरे दोस्त फस गया अब यह सब बाते करने का कोई फाइदा नहीं तु चुप रहे मैं सिर्फ इतना जाना चाहता हूं वो तुसे प्यार करती है यह टाइम पास कर रही है रुक जाए इन्हें तो हम बाद में सजा दे सकते हैं लेकिन पहले पद्मिनी को यहां बुलाई तुम सिर्फ इन लफंग कितनी है यह हम पता लगाएंगे पद्मिनी को बुलाई है पद्मिनी क्या यह लड़का कल तुम्हारे रूम में आया था हां आया था कर दो बदाऊके क्यों आया था मुझे नहीं मालो मांने टुमने बुलाई इसलीए यह तुम्हारी रूम में आया明 मैंने बुला आ apparatus will रहे हुए मैं क्यों तुमने तुम्हें शौक लग कर तुम नीचे गिर गई तब इसने ही तुम्हें सासे दी ये भूल गई किया ये भी जूट है जब सांइ लोग इसे मार रहे यह तुम्हारी अंगुठी है ना अगुठी इसके पास कैसे आई अगुठी बताओ कसम खांके बताओ यह तुम्हें अंगुठी नहीं दी तुम इसका जवाब नहीं दे सकती क्योंकि तुमने यह अंगुठी दिये तुम इससे क्या नाटा कर रही थी और अब इन के सामने तुम मासूं बन रही हो क्योंकि इन सब के सामने तुम्हारा भांडा भूट जाएगा ना इसमें चौकने वाली बेगउने यह जानतों यह वफिन कि किसी की बीवी बनने वाली है इसने उसे कमरे में बुलाया एक नमबर की घटिया तुम हो मैंने कहां चुप हो जाओ कि बहुत हो गया अब और सफाई की जरुवत नहीं है यह तो हमारा नसीब अच्छा है कि वक्त पे सारी सचाई सामने आगे इस लड़के की बात सुनकर आपके शादी मत दोड़िए प्लीज नहीं अंकल मत रोको ने जाने दो इन लोगों को देखो तो इतना सब होने की बाद अब भी कैसे बाते कर रही है यह चुब हो जाएए आपको कोई हग ने कि आप मेरे बारे में कुछ भी अनाप्ष्णा बोलिए आप प्लीज जाहिए यहां से किसी को कुछ बोलनी की जरुवत नहीं गैट आउट अब और नहीं सम्धी जी इससे ज्यादा प्यज़ती अब अब हमारे लिए यहां रुपना ठीक नहीं है चल चलते हैं जब भी कोई लड़की मिली मैंने उनसे की सवाल पूछा इलू इलू ताता था यहां पर तुमसे कभी नहीं पूछा क्योंकि मैं तुमसे सच्चा प्यार करने लगा था पद्मिनी यहीं मेरी सबसे बड़ी घलती थी गुड़ बाई कि रुक जाओ सिर्फ तुम्हारे दोस्त को मैं मिल जाओं इसलिए जूट बोलका मेरी शादी तुड़वा दी और मेरे परिवार की बेसाती की ठीक है पर इतना सब होने के बावजूद भी मैं तुम्हारे दोस्त से शादी करूँगी मगर उसके सब रहने के लिए नहीं बल्कि तुमसे अपना पदला लेने के लिए उल्टी किंती शुरू कर दो कि अवादी के बावज। झाल प्टेंग कर दो दोग में ताइब कर दो दो प्रफ प्रेश से अग। आए आप लोग हम लोग चेन्नाई से आ रहे हैं अर्विंद का घर यही है ना यह राम पल्लाई के बहुत बड़े राइस हैं आपके अर्विंद के लिए रिष्टा लेकर आए है आए आए आप लोग अंदर आए चलिए ए चंद्रू अर्विंद चिन्नाई से बहुत सारे लोग तेरे घर पे आए हैं लगता है वो लोग यहां पदमीनी से तेरी शादी तै करने के लिए आए हैं जो कुछ भी वो उसके बारे में बुरा मानने की ज़रोती है और जहां तक प्रतिष्ठा की बात है और संपत्ती की बात है उसमें हम दोनों बराबर ही हैं और फिर आपका बेटा मेरी बेटी को पसंद भी करता है, मेरी बेटी भी आपके बेटे को पसंद करती है, तो फिर क्यों न, दोनों की सगाई राजी खुशी से कर दें? चलो शगुन लेकर आओ उस दिन जब सब के सामने इसने मेरे दोस्त अर्विन का अपमान किया उससी दिन अर्विन ने उसे अपने दिल से निकाल दिया, मेरा दोस्त एक घटिया लड़की के साथ शादी नहीं करना चाहता मेरी पत्मिनी जैसी लड़की ढूनने पर भी नहीं मिलेगी, चाहे कितनी भी कड़ी तपस्या कर लो अगर तुम्हारी पूरी की पूरी फैमिली भी तपस्या करेगी ना तो मेरे दोस्त जैसा लड़का नहीं मिलेगा नहीं रुक चाहिए सिर्फ इसलिए कि हम तुम्हारे घर पर आ हैं तुम्हें हमारे बारे में उल्टा सीधा बोलने का कोई अगर चंद्रो तो फिर ठीक है तुम भूल जाओ कि हमने आकर रिष्टा जोड़ने की कोशिश की पर ये बात मत बूलना कि आपको भी एक बेटी ह जुलिये जी इसलिए आया हूं अबे सुन मामला को कंट्रोल करने में हमारी बैंड बज गई तु यहां उसमें आग लगाने के लिए यह यह हमारा घरेलू मामला है तु अपना मूँ गौतम यह हमारा फैमली मैटर नहीं है हमारा परसनल मैटर है तेसलिए तू भी अरे ऐसा नहीं है सबको तुम्हारे बारे में फिकर हो रही है फिकर की कोई बात ही नहीं मैंने सिधा मना तो कर दिया रुको अर्विंद तुम उसे ना क्यों बोल रहे हो मुझे वह पसंद नहीं हो तुम्हें पसंद नहीं है या तुम्हारे दोस्त को पसंद नहीं मतलब मु जरूरत नहीं है मेरे माबाब है उसके लिए चुप रहो तुम्हें पता भी है कि तुम इसना में किसे बाते करें बोलने दो से हमसे ज़्यादा बाहर वाला लड़का जरूरी है इसके लिए चंद्रू कोई बाहर वाला नहीं है मैं और वो इस घर के लिए एक समान खी और मेरे मेरे दोस्त के बारे में कोई नहीं बोलेगा है शहले आप सबसे ज्यादा अपने माबाब से ृत जरूरे वाक comfortably खड़ी-खड़ी मूह क्या था करीब अरे हम लोग भिखा रही है क्या चलें यहां से आप ऐसी बाते क्यों कर रहे हैं एक मिनिट अगर हम थोड़ी देर भी यहां और रुके न तो वह हमें धक्या भी मार सकता है देखी भाई साम उसने नादानी में ऐसा बोल दिया उसकी तर पसंद नहीं है उसके बारे में आप कोई कुछ नहीं बोलेगा आप अंदर जाएं अपने बुलाया मा इस घर में क्या चल रहा है तुम देख रहे हो ना चंद्रु ऐसा बरताफ क्यों कर रहा है उसी की वज़े से अविन चादी के लिए मना कर रहा है इसलिए नहीं कह रहे हो कि चंद्रु ने उनका अपमान किया है मुझे लगता है अर्विन की भी इसमें गलती है इतना होने के बाद भी वो रिष्टा लेकर आये थे अगर हमारी लड़की के साथ ऐसा होता तो हमें कितना दुख हो था हमें किसी लड़की की बद्धुआ नहीं चाहिए इसलिए क कि अर्विन को पदमीनी से शादी कर लेनी चाहिए अगर तुने उसे रोका ना तो इस जनमें शादी नहीं करेगा मैं सच कह रहा हूं चंद्रु वह उससे बहर प्यार करता है जिस बात से तुर डर रहा है ऐसा कुछ नहीं होने वाला सिर्पदमीनी नहीं दुनिया की कोई भी लड़की अर्विन को हमसे अलग नहीं कर सकती याद रख तुझे यकीन नहीं आ रहा नहीं यार मुझे किसे पता चलेगा कि वह अभी उससी प्यार करता है अर्विन की शादी करके खुश रहने वाला है तो मैं मर भी जाओं मुझे कोई फर्क ने पड़ता चंद्रू मैं उससे शादी के लिए मनाऊंगा तु सच्चा दोस्त है यार यह जड़ा ठीक से लगा ना इसे अर्यो सुन थोड़ा समाल के लगा मेंगा है इसकी कीमत पूरी पांच हजार है अगर इसे कुछ भी हुआ ना तो तनखा मेंसे काट लूगा हां इसलिए मैं इन गदों पर भरोसा ना करके खुद ही उपर चढ़कर आया हूँ थीक से पकड़ना जब मैं ओके बोलू तभी चोड़ना जैसे आप ओकी बोलोगे मैं छोड़ दूंगा ठीक है ना थीक है जैसे आप ओकी बोलेंगे मैं इस रस्ति को फिर दूँगा बोस कि पर आभी फिर टिया कर definite यह भी गया अरे लगता है मेंगा अरे माफ कर दिजी न साथ करूंब हैं आपने ता यह का 우리odu अब वबाकया काम से तू इस पर पानी डाल रहा है। इस पर पेट्रोल डाल कर लिए से हैंstad मैं ने यह जान्मूच कर दए ही किया। तू बताना तेरी तो कहां भागू तो कहां पर हूँ यह सब क्या है लाइटिंग डेकोरेशन फूल किसी की शादी है क्या वैसे आप सब लोग कौन है तो ठीक हो गया नमस्ते आये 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 अंदर क्या दो बारात आ गई हो कि किड्नेपर्स पॉस अरे आप यहां क्यों करें संदीजी अंदर आये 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 यह यह हर बार हमसे बचकर भाग जाते इस बार हम इने किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे आज़ो अजब कहां वह देखो बोस्तों फुर्दू गड़े यहां से भीज़े बगैर मैं यह शादी नहीं कर सकती बस पद्मिनी तुमने कहा था कि तुम अर्विन से शादी करने के फैसले पर राजी हो इसलिए हम सब तुम्हारी शादी के लिए तैयार हो गए और अब तुम उसके फ्रेंट से यह सब कहोगी तो यह शादी रुख अपने मन में दुश्मनी मत रखो बेटा यह तुम्हारी जिन्दीकी का सवाल है ऐसा नहीं अंकल अर्विंद और उसकी फैमिली से मेरी कभी भी कोई भी दुश्मनी नहीं थी अगर मेरी दुश्मनी है तो वो सिर्फ चंद्रु से उसे यहां से भेजे बिना मैं यह शादी यह बहा crystals के बगएर यह शादी नहीं हो सकती है हम इस बात से सहमत नहीं है तो फिर मैं भी आपको बता दूँ कि हम लोग भी शादी से सहमत नहीं है मैं आप सभी से ये आखरी बार कह रहा हूँ अगर आप चाहते हैं कि ये शादी अच्छी तरह से हो जाए तो चंद्र को इसी समय ये घर छोड़कर जाना होगा ये क्या साभित्रे? शादे का मोर्द निकला जा रहा है क्रिश्णा मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूँ अपने बेटे की खुशी के लिए मैं चंद्रू के साथ ऐसे कैसे? अब तुझे ही जाकर उसे बूलना होगा नहीं मा, अरविंद के शादी देखने की तमन्ना हम सबसे जादा चंद्रू को थी एसे मैं, मैं उसने बाहर जाने के लिए नहीं कह सकता मुझे माफ करिये कर मैं जाता हो तू नहीं जाएगा, जिससे जो कहना हम ऐख तू नहीं जाएगा इससे बेतर है कि अरविंद की आज शादी नहीं हो मैंने तुझे उसी दिन कहा था और सब वही मुझे दौर आ रहे हो इसे बाते करने की ज़रूरत नहीं है मेरा यार अर्विन मा पिता जी सब की मान मर याद रखना मेरा करतव है इसलिए मेरा यहां से जाना ही उच्छित होगा अब अर्विन को इस बार में पता नहीं चलना चाहिए अगर बूलना ही है तो कहना कि मैं खुद यहां से चला गया हूं मुझे वचन देना यहां पर जो कुछ भी वहा तुम अर्विन को नहीं बताओगे वचन दो नहीं चैन्दू कि नहीं कि अ कि अपने दोस की शादी होते हुए देखने के लिए तुम बहुत ही एक्साइटर थे ना यह तुम्हारी पहली सजा है जो मैं तुम्हें दे रही हूं कि तुम कितना भी बचने की कोशिश कर लो मैं तुम्हें छोडूंगी नहीं कि अपने तुम्हें तुम्हें उसे नहीं जाने देना चाहिए था तुम्हें उसे रोकने पा रहे थे तो कम से कम मुझ से तो आकर कह देते हैं मुझे सच सच बता वो अपनी मर्जी से शादी के लिए राजी हुआ था या किसी के दबाव में आकर उसने हामी भरी थी क्या मेरे माता पिता ने उस पर दबाव डाला था नहीं उन्होंने कोई दबाव नहीं डाला था तो फिर किसने किसने उससे मजबूर किया था नहीं मैंने उससे जूट कहा कि तू पदमीनी से अभी प्यार करता इसलिए वो शादी के लिए तयार हुआ था पर तूने ऐसा क्यों किया क्योंकि अगर ये शादी नहीं होती तो तेरे परिवार वाले चंद्रू से नफरत करते और अगर वो घर से चला जाता तो अमरिता के साथ भी बहुत बड़ी नाइंसाफी होती मेरे पास और कोई रास्ता नहीं बचा था इसलिए मुझे चंद्रू को जूट कहने पड़ा मेरे दोस्त मैं जान चुका हूँ कि तुमने किस इरादे से मुझसे शादी की है पर शादी के आड़ में तुम जो करवाना चाती हो वो मैं नहीं करूँगा हरे तुम तो क्या दुनिया में कोई भी मुझे और चंद्रू को अलग नहीं कर सकता अगर वो आकर कहेगा तभी तुम्हें अपनी पत्री मानूगा तुम्हारी पत्नी बनने के लिए मुझे तुम्हारे दोस्त के मोहर की ज़रूत नहीं है निकल जाओ मेरे घर से पद मेनी काई तुम तो चोड़ो मुझे चिठियों के पीषे तो मारा हाथ था चोड़ो मुझे पेरा हाथ पकड़ने के तमारी हिम्मत कैसे हुई माँ माँ चोड़ो मुझे तमाज जी क्या हो रहा है सब सारे फसाद की जड़ यहीं लड़की है यह देखिए यहीं चिठिया भेशती थी मेरे और पदमीनी के बीच में धरार डालने के लिए सरब पढ़िये इसने क्या-क्या लिखा इसमें यहीं वो है जो तुम्हारे नाम से मुझे चिठिया भेशती रही और मुझे खलत फेमी होती रही तुम्हारी सगाई के बाद भी मुझे एक चिठि मिली थी जिसकी वज़ा से मैं तुम्हारे बेड्रूम के अंदर आये था वो चिठेसी ने मुझे भेजी थी चुप क्यों? पकड़ी गए तो मूँपर ताला लग गया चबाब तो सबको बताओ सच क्या है हाँ मैंने किया है ये इसलिए किया है ताकि मैं तुम दोनों से बद्ला ले सकूँ समझे तुम? मैंने इस घर में जनम लिया है लेकिन इस घर में क्या इज़द है मेरी? सब के लिए तो यही महरानी है ना? तुमने पहले केसे देखा? मुझे देखने के बाद तो मुझे लट्टू नहीं हुए थे अननी के साथ जो कुछ भी किया है इसे जिन्दा रहने का कोई हक नहीं यह बत्तमीज दड़की मेरी बेटी है इसकी सजा मुझे मिलनी चाहिए चुप हो जाओ हाथ मत उठाओ इस परी अरे छोटी बच्ची है या गलती हो गई तो कौन सा आस्मान तूट पड़ा इसके पीछे ही पड़ गए हो अभी रावी जाकर उन दोनों से सौरिक हो जाओ आप इस लड़की से इतना प्यार से क्यों बोल रहे हैं जाती क्यों नहीं जाकर माफी मांगो उसे इसके कोई ज़रूरत नहीं है अंकल अब माफी मांगने से क्या फैदा उस दिन जब मुझे सब के सामने अपमानित किया गया तब तो तुम सच कह सकती थी ना मेरे लिए नहीं कह रही हूं कम से काम हमारे परिवार की सम्मान और प्रतिष्ठा को बचाने के लिए चै मेरी बहन ने जो भी कुछ किया उसके लिए मैं आपसे माफी मांगती हूं माफी तो मुझे मागनी चाहिए चिठी के बिना पर तुम्हारे जिन्दगी बर्बाद कर दे और तुम्हें मजबूरन मेरी बीवी बनना पड़ गया पदमीनी पर मैज शादी को तुम पर बोज नी बनाना चाहता इसलिए अगर तुम मुझे पसंद नहीं करती मेरे साथ नहीं रहना चाहती तो बस एक बर केदो मैं यहां से चुपचाप चला जाऊंगा या मेरे साथ रहकर मुझसे बदला लेना चाहती हो तो वो भी मुझे मन्जूर होगा बस एक दर्ख्वास्त है कि बदला सिर्फ मुझसे ही लेना मेरे दोस्त चंद्रू से नहीं उस बेचारे ने तुम्हारा कुछ नहीं बिकाड़ा उसने तुम्हें बाते सिर्फ इसलिए सुनाई क्योंकि उसे लगा कि तुम उसके जिगरी दोस्त को दोखा दे रही हो इसलिए उसकी भूल पर नाराज मत होना ना ही सिर्फ चंद्रू से बल्कि अपने बेहन पर भी अब मुझे कोई गुस्सा नहीं अगर उसने ऐसा नहीं किया होता तो आप जैसे अच्छे इंसान से मेरी शादी कभी नहीं होई होती हमें फॉरन तुम्हारे घर के लिए निकलना चाहिए तुम्हारे दोस्त चंद्रू के साथ मैंने जो भी किया गलत किया मुझे उससे माफी मागने चाहिए अर्विंद प हाओ पादमनी चंद्रू मैं तुमसे तुमने जो कहा वो सब ठीक है प्रारत ना करता हूं जो मैं देख रहा हूं वो सब कुछ सच हो ओके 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 तुम्हारी प्राब्लम तो सॉल्व हो गई अब अमरिता का भी कुछ कर लें दोस्तो जब से मैं वापस आया हूं उससे चुपता फिर रहा हूं एक बार अगर उसने देख लिया ना तो मुझ पर स्कूटर चढ़ा देगी या तो तो तू से स्कूटर चीन ल रहेगा मैं कर लूँगा टेंशन मतलो अरे शोर क्यों मचा रहे हो तुम हमेशे इसके साथ लड़ते क्यों रहते हो दारी मा आपको पता भी इसने क्या बोला है अपने भाई की इजद निलाम करना चाहती है और आपकी भी कहती है पदमीनी अमीर खांदान की है रईस है इसलिए मने पैसे की लालच में जायदाद हाथ आने के लिए उससे शादी की ऐसा बोला अंकल पदमीनी गरीब होती तो सब के मानने के बावजूद भी आप शादी के लिए तैयार नहीं होते क्योंकि आप एक नमबर के लालची है अरे ऐसा यह बोल रहे दिया हा तो फिर इसमें क्या गलती है यह बता तूने पदमीनी से प्यार किया क्योंकि वह एक अमीर घर की लड़की ती है गरीब घर की ल अच्छे किसी से भी प्यार करें हम अमीर गरीब के भी चंतर नहीं रखते अगर अर्विन एक गरीब लड़की से प्यार करता तो अभी हम उन दोनों की शादी खोशी से करवा देते सुना समझाओ इसे यह बात बेटा अमृता तुम हमारे बार में ऐसा सोचती हो तुम भी अगर किसी गरीब लड़के से प्यार करती तो भी हम ऐसा ही करते हैं चोल कितरा आखें क्यों मार रहा है आख में कचरा है अमृता अगर तुमने रोड़ पर किसी भिखारी को देखा और तुमने कहा कि तुम्हें उससे प्यार हो गया तो हम उसके हाथ से कटोरा छीन कर तु ओननिकी कोई बात नहीं बता दोना सभनों कि तुम चंदरों से प्यार करती हो कि यह केसी संबब है हमारे दामाद के परिवार में से कोई तो होना चाहिए अरे कनात के हाथ में हम अपनी बेटी का हाथ कैसे दे सकते हैं यह शादी कभी नहीं हो सकती यह शादी अभी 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 आपने कहा से भिखारी से भी प्यार हो जाता है तो आप उससे इसकी शादी करा देंगे अरे मुझे क्या पता था कि तुम लोग इससे सही मान बैठोगे अरे यह सब तो बोलने के लिए कहा जाता है क्या बात है कृष्णा तुमने ने बहुत अच्छी तरह से घेर लिया वैसे तुम्हें इतना अच्छा एडिया आता कहा से अगर तुम्हें वकील होते ना तो कोई केस कभी नहीं आरते मजाग बंद करो यह हमारी बेटी की जिंदगी का सवार है यह अगर उससे प्यार करती है तो फिर हम लोग क्यों विरोध करें जंदो एक बहुत अच्छा लड़का है हमें खुशी-खुशी उनकी शादी करनी चाहिए जर्ण देखिए तो खुशो कर कैसे भाग रही हो अब हम कोई अच्छा सा महूर देखकर शादी का दिन दे करते हैं नहीं यह शादी नहीं होनी चाहिए सिर्फ इसलिए कि अंकल ने अर्विन के शादी के लिए हां कहा और आप दोनों नों तुरन मंजूरी देदी मा बच्पन से आपने बार बार बोल करके मेरे दिल में अमृता के लिए प्यार की उम्मीद जगाई अब अचाने के एक अनाज से आप लोग उसकी शादी करने जा रहे हैं तो क्या मैं चुप चाप बैठा रहोंगा क्या अरविन के फैसले के खिलाफ शादी करें यह कैसे संभव है उसके चचेरे भाई के होते हुए अमृता कैसे किसे और लड़के से शादी कर सकती है अक्चो प्रो जलते हुए आग में घी डालने का काम मत करो मस कीजी आप मुझे पता है कि इसके बाद अब मुझे क्या क करना है कि अमृता हुए इससे मुझे देदो मैं काट देती हूं नहीं दीदी मैं कर लूँगी मैं कह रही हूं ना तुम बाहर का काम देखो इससे मुझे दो बोल नहीं हूना मैं तुमसे जाओ यहां से दो मुझे ठीक है हाँ चलो जाओ अमृता तुम्हारे भाई और कृष्ण मूर्ती ने चाची चाचा दादी और सभी को अपनी शादी के लिए मना ही लिया क्यों तुम्हारी शादी वो चंदरू के साथ करना नहीं चाते थे कैसे पसंद करेंगे क्यूंकि उनका भी एक लौता बेटा है और उनकी इच्छा थी मेरी उससे शादी हो जाए किसे गौतम से हाँ वही वही पागल लड़का जब देखो तब मेरे आगे बीचे घुमता रहता है जी करता है थपड मौना उससे शादी करने से तो अच्छा है मैं अपने आपको आग में जोग दू लक्ष्मी जी दी दी स्टोर रूम से सांबर पाउडर लेकर आओ तुम कि मुझसे शादी करने के बजाए तुमने कहा था ना कि बहतर है कि मैं अपने आपको आग में जोग दूँ एक कि देख से दिटूँ परशेत करने की की का उम्रुद करों यहिंदर दिटो इसंक्ताइए — लुहांद करों पडू यहिंदर दूलों इस द्योजय समय दूद this silent messages आग कैसे लगे पानी डाले उस पर अधर मेरी बच्ची उपर वाले की दया है कि तुझे कुछ नहीं हुआ कैसे लगी आग आखिर तुम्हारी साड़ी में आग कैसे लग गई कुछ नहीं पता कैसे लगी अरे तुम यहां बैट कर क्या कर रहा चलो जल्दी से अमरिता को हॉस्पिनल ले चलो चलो जल्दी एक मिनट रुको अमरिता खिड़की के पीछे कोई आया था तुम यहां पर अखिले थी पता कौन था देखा तुमने भाईया मैं तो बाहर काम कर रही थी बयोकूफ निकम्भी कही कि रसोए घर में काम करने के बज़ा तुम बाहर क्या कर रही थी हम तो यही संभाल लेंगी जब मैं स्टोर रूम में सांबर पाउडर लेने गई थी तब मैंने अम्रुदा की चीक सुनी और मैं जल्दी से दौर को किसीने कुछ भी नहीं देखा और आप में से कोई कुछ जानता भी नहीं है मैं सब कुछ जानता हो इसका पता लगा कर रहूंगा मैं क्या बातें कर रहे हो किसीने जान बूच कर थोड़े ही किया है यह सब जान बूच कर किया गया है आप यहां खड़े होकर देख सकते हैं स्टोर सामने जल रहा है पीछे से पल्लू में आग कैसे लगेगी ए किचन में किसी को भी और कैसे भी आग लग सकती है बेकार की कलप लेने के लिए तो क्या तुमें हम लोगों पर शखना है ब्यटा जो पहले से यहां रहते हैं उनके ऊपर मैं बिल्कुल भी शखना हो इतना गोमाफिर आके क्यों कह रहे doc सीधे-सीधे कहो ना कि मुझपे शखनी अधर we मैं तक किसी का नाम नहीं लिया है मैं सब जानती हूं मुझे पता है कि तुम ऐसी बाते क्यों कर रहे हो मैं जानती हूं सब मैं अगर कोई मुझे पर गुस्सा है तो तुम मुझे कुछ भी कर सकते हो अगर इस परिवार में केसी को नुक्सान पहुचाएगा तो मैं उसे बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला है क्या हो रहा है मुझे बता यह सब क्या हो रहा है जब आमरुटर्ण खाना पका ती तो अचानक उसकी साड़ी में आग लग गई तुम्हारे दोस्त का कहना है कि तुम्हारी पत्नी इसके लिए जिम्मेदार है कै कि फैय क्या कर रहा है या है टो मुझे कोई बताएगा क्या चल रहरा है लेकर अगर इन गहीं होती सवाल करके मैंने गलती की सवाल करें नाराज हो मुझे 여 miserable मेरि पत्ती पे-स ëोई ऐसा नहीं करीगी। लेकिन वह यह करीगी कि इसके साथ रिष्टा चुणने के बावजूद उसने रात में अपने बेडरू में बुला है कि मैंने कहा ना घलत फैमी हो गए थी वो चिठी उसने नहीं उसकी चोटी बेहन ने लिखी थी पादमीनी ने कुछ नहीं किया है ठीक है तुम यकिन करो मैंने करने वाला तुम उसे जान लो चंदरूप मेरी बात सुनों देखो तुमसे बतला लेने के लिए वो तुम्हारे बेटरूम में किसी और मर्द को भी बुला सकती है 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 अर्वेंद चौड़को तुम वहां क्यों छुप रहे हो सामने और सबको चहरा दिखाओ भाईया एक बहुत ही खास शक्स आपसे मिलने आया है अंदर क्या कर रहे हो बाहर आओ ना अभी तक बाहर क्यों खड़े हो आओ अंदर आओ एक मिनिट रुको अभी भी क्या सोच रहे हो भाया को जल्दी से सौरी बोल दो उसे सौरी कहने के लिए क्यों मजबूर कर रही हो सौरी तो उससे मुझे बोलना चाहिए नहीं रे सारी गलती मेरी ही है मुझे इस तरह से बात नहीं करने चाहिए थी मुझे माफ कर दो यार तू तो उससे में कुछ भी बोल गया पर मुझे होश में तरह कॉलर नहीं पकड़ना चाहिए था मुझे माफ कर दे माफ कर दे मा तुम देख रही हो नो जो आग मेंने लगाई है वो अब तक कैसे जल रही है बदमाश तुमने यह सब किया था अगर कुछ भी उपर नीचे हो जाता क्या अंतिम संसकार होता लेकिन मरी नहीं है जिन्दा अभी वह उत्तेजित मत हुई है सुधरेगा नहीं है अगर आइंदा फिर कभी ऐसा हुआ तो मैं भोल जाओंगा कि तुम बेरे बेटे हो बेव उसे दुनिया से विदा कर दूंगा आने वाले तेवहार में जो बैलगाडी दौड़ होने वाली है वही उसका आखरी दिन होगा मालिक मुझे बहुत डर लग रहा है मालिक अगर चलती बैल गाड़ी से पहिया निकल गया तो उसमें बैठा आदमी मर जाएगा मालिक तुम्हें उसके चिंता क्यों हो रही है तुमने अपना काम ठीक से तो किया ना आओ बेटा ये क्या है दादी हर साल यहाँ पर जो तेवहार होता है उसमें भगवान का शुक्र यादा करने का सम्मान हमारी दादी को मिलता है इस साल दादी चाहती है कि ये काम आपके हाथों से हो लो बेटा तुम दो ए हरिया चलो बेटा एई जानते हो तुम्हे क्या करना है पदमिनी ने अपने हाथों से ये सारे पैसे दिये इसका मतलब जानते हो ना यह सारी साजिश पद्मिनी की है और इस बारे में नेरे और पद्मिनी के सिवा किसी को पता नहीं चलना चाहिए तुम अपना मूल बंद रखता हमारी ये प्रतियोगिता बर्सों की परंपरा है और हम इसे निभाते आए हैं अब मैं बिनती करूँगा हमारे पीच मौजूद माननी है जट साहब को की वो आएं और जंडा दिखा के प्रतियोगिता का सुभारंब करें हर साल हमारे परिवार में से मेरा दोस्त चंद्रू पार्टिसेपेट करता है पर अब वो जल्द हमारा दामात बनने वाला है इसलिए इस साल मेरा दोस्त चंद्रू नहीं मैं इस स्रेस में सब सुभारा हाँ? अपर दोगा। कुछ आए चलए जाए जय कर दो पहाँ कर दो कर दो कर दो कीजू कर that कीजू कर फले दे के जू क्यार मेंर क्यू बारभ repet बार बारanch सो जो ज बार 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 बार시 कि अजटख खाए Stock और अजब है? ज हई गछैयो। बाइया, जगएा ordered सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए तुन्हें कितने पैसे लिए बता राइब इन तो आप यह तो गिसने कहा तुझे एक रने के लिए बता है इसे ही बताएगा तुछ नहीं क्या हुआ पर मेरे पती को छोड़ दीजिए ये सब करने के लिए उने पैसे दिये गए और किसी और नहीं बल्कि नहीं मालकिन पद्मिने ने कहा था ऐसा करने के लिए लोगा है चल्ड़ सबके सावने सच बता है अपने सबांसे कुछ नहीं मत वालिक नहीं कोई बता वालिक या करने ओ चोड़ा उसे बता किसे वैसे दिये थे पता विए आप इसने कहा था प्यारी करने के लिए वह एक चंजो चल्ड़ू रुको अबता सब को बता बैलकारी का पईया कैसे टूटा बता वो तो किसमत बुरी थी इसलिए पईया टूट गया फिर उसके लिए तूइसे क्यों मार रहा है अपने आपने ही टूटा था इसने तोड़ा था पता हमारा बुरा वक्त था इसलिए पईये का काटा टूट गया उसके लिए इसे क्यों मार रहा है इसको यह करने के लिए कहा गया था आप सब को सच्चाई पता चलनी चाहिए और यह महरानी जो यहां मासुमन के खड़ी है इससे पूछो मैं बिना सबूत के नहीं बोल रहा मेरे पास पूरा सबूत है इदरा मलं नहीं मालिक बता सबको यह सब करने के लिए मुझे मारने का प्लान किस में बनाए था जब मैंने कहा था कि अमुर्दा की साड़ु को आग लगाई गए थी किसीनी यकीन नहीं किया लेकिन आज पईये का काटा निकाल कर मुझे मारने की कोशिश की मैं मर जाता तो कोई बात नहीं पर तुम्हारी जिंदगी खत्रे में थी और वो स्टेश पर खड़ी तालिया मजा रही थी चुड़े लौरत कि युझ मैरी पत्नी न कोई सबान समाल के बाद कर उसके पते की मौद हो जाए ना फिर भी वह अपना प्लान पूरा करके यह दम लेगी तुमींसे पतनी कहते हो चंद्रो तुमें सचा ही सुनीये ना सुनो बतारे कि मालिक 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 उन्हें कुछ नहीं बताया मैंने बताया कि पद्मiveani माल्के दे to क्यों अतोम रचलनेशा जवाब दो तुमन इसा ऐस коп क्योंकि मेरे पास कोई और रास्तर नहीं था पहिया तूटने के लिए मालकी जिम्मेदर नहीं थी मेरे कहने के बावजूद की पदमे ने मालकीर का इसमें कोई हाथ नहीं है वह मेरे पती को भारते रहे लेकिन इन्होंने बिल्कुल नहीं सुना मेरे पती को बचाने के लिए मुझे ऐसा कहना पड़ा चूट बोछई है mira कि यह बात मेरे और इसके बीच में तुम्हें पीच में अने की ज़रुत नहीं मुझे बात करने दो कोई सरुद नहीं है मेरी खातिर आपको किसी से पूझने की कोई सरुद नहीं है पहुत हुआ शाधि के बाद इतने दिन इस घर में रहकर ने बहुत कुछ सेहाँ है पाद मीनी बात सुनो में वह वह कुछ कहना है तो मुझ से कहा कर क्यूं सिधा intern society बसकर बहुत हो गया अब सि बसकर टेखर ठोने उसके तरफ से मैं तुमसे माफी मांगता हूं है उसने तुम पर गलत तुमसें पर चुह आपन कर रहा है कुल्षन के फ्यादि कर रहा है वह थे आज सबariat सब्सेंबसंट हैं था कि टुम्हारे साथ लेकिन तुम है अपने पंदेंसे जाना दोस से भरोसा है ना? उस जद्रू ने मुझे चुड़ैल कहा, वो जो चाहे हासिल करना चाहता है, उसने सब के सामने मुझे जलील किया, और तुम चाहते हो कि मैं यहां रहूँ, मैं नहीं रहूँगी. मेरे साथ रहने लगोंगी. मेरे लिए तुम दोनों बराबर हो, तुम दोनों ज़रूरी हो. नहीं, या वो या मैं, तुम तेह करो कि तुम्हें कौन चाहिए? तुम्हारे लिए तो क्या, मैं किसी के भी खातर अपने दोस को नहीं छोड़ सकता. क्यूं? क्यूं नहीं हो सकता तो उसके लिए तुम मुझे छोड़ दोगे? क्या ही कहना चाहते हो तुम? बोलो ना? मुझे बताओ, मुझसे जादा, तुम्हारे माबाब से जादा, क्या वो जारूरी है तुम्हारे लिए? मुझे ये बात जाननी है. अब चुप क्यों हो, बताओ ना? इसी सवाल का जवाब तो मेरा पूरा परिवार सालों से मांग रहा है, पर आज तक मैंने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया. पर जैसे हर एक चीज़ की एक उम्र होती है, इस रास की भी उम्र हो चुकी है, इसलिए अब इसका सामने आना ज़रूरी है. और ये रास जानने क के बाद ही, तुम हमारी दोस्ती समझभाओगी. बचपन में जब भी चंद्रू मुझे नजर आता, तो वो अपने भाई चिन्ना को कंदे पर बिठाए घुमा रहा होता. एक पल के लिए भी अपने भाई से जुदा नहीं होता था. चंद्रू के ना माबाब थे, ना कोई रिष्टेदार, अगर कोई था तो बस उसका गुमगा पहरा भाई, वही उसकी पूरी दुनिया थे, पर आज से पंदरा साल पहले, उसका एक लौदा भाई मर गया, और पता है, उसके मासूम भाई के मौत का जिम्मेदार कौन है? मैं हूँ पद्वी ने, मैं, एक दिन मैं खेलते वे उसके घर पर गया, वहाँ पर वो बिलकुल अकेला था, मैंने उसे खेलने के लिए खेलोना दिया और बोला कैसे समाल के रखना, वो उसे समाल के रखने के लिए छोट इसे स्टोर रूम में चला गया, वो एक दिवार मे बनी अलमारी जैसा था, पर मैंने जानता था वो अंदर है, तो मैंने बाहर से दर्वाजा बंद कर दिया, और कुंडी लगा कर चला गया, हम चारों तरफ पागलों की तरह उसे ढून रहे थे, समझने आ रहा था, वो कहां चला गया, या किसी ने उसे अगवा कर लिया, और तीन दिन के बाद उस स्टोर रूम में से बहुत गंदी बदबु आने लगी, तब ही हमें पता चला कि वो बेचारा वहां अंदर फसकर मर गया, जब चंदरू अपने गुंगे बहरे भाई की लाश को अपनी बाहों में लेकर तरप कर रो रहा था, तब मेरी हिमत नहीं हु मेरे बाद उसे कैसे लोटा हूं, तुम्ही बता हो पाद मेरी हुँआ इस नहीं हुआ इस नहीं हुआ कि अगे कहां है वो उसे बाहर आने के लिए कहो पुझे उसे बात पूछनी है क्या वो तुम थे जिसने पेरे भाई को मारा मेरा भाई आज भी मेरे दिल में है इसलिए तुमने जो राज चुपा के रखा था वो आज तुम्हारे मुझसे बाहर आ गया प्रat टोल्च तुमसे प्यार करता था तुमने एसे कैसे उसे मार दिया बता कैसे मार दिया क्यों मारा बताना बता बौल篤 सुषरा चूब भाई को माने के बाद इतने सालों तक ये रास तुमने छोपा और कर रखा बताना Chuck चंद्रों क्या कर रहा है चाड़ मुझे चोड़ उसे जो करने करने दो हम सब दोस्त हैं हम मत बोल इसके बाद से हम दोस्त नहीं रहेंगे अलग हो रहा हूं तुमसे जख से हम दोनी करने कर दोस्त वर्णे से बाद से बाद से रहेंगे Ooh झाल झाल हाँ, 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 हाँ तेरी मज़े से हुआ है क्या हुआ है आपको अपने बैटी को क्यों मार रहे हैं डिमाग खराब हो गया है क्या आपका मों बंद कर अपना यह सिब क्या हो रहा है मुझे माफ कर देना विर भाई इस घर में जो कुछ भी चल रहा है यह है उसकी असली वज़े और यह और उसका साथ दे रही है याद है अम्रुता की साड़ी में आग लगी थी और बैल गाड़ी का पहिया भी टूटा था जिसमें नाम आगिया बेचारी पदमिनी का यह सब को चिनका किया धरा है और इतना ही नहीं इसी ने चंद्रू को भड़का आया था कि चिन्ना की मौत का जिम्बेदार अर्विंध है और इस घर के भी खरने की वज़े भी यही राक्षा से मुझसे ज्यादा आपको उसकी फिकर है क्या आप घर में चुपचा बैट कर निवा ले तोड़िए उसकी बात और सुन दीजिए आप लोग इसके गले में मंगल सूत्र मैं ही पैनाओंगा आप अर्विंध है अरीफ चोड़ो और ने अर्विंध चोड़ो से च्णुत करों पर आप निउसर्णी अरविंध मेरी बात भाइंध मनो, आहिंने दू निकल यहाझ का है इसके हाथों से कहीं तेरा खोन ना हो जा निकल खड़े उकर देख क्या रहे हो जाओ यहां से चोड़ो मुझा अर्विंद हम्रुता तुम उस दगाबास की हरकतों से बिलकुल निराश्मत होना तुम्हार भाई जिन्दा है मैं कुछ भी करूंगा पर चंद्रू को ढूंड कर यहां लाके रहूंगा नहीं भाया तुम्हें जाने की कोई जरूरत नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा वो जब उसे पता चलेगा यह सब इसका किया धराए तो वह आने में देर नहीं करेगा नहीं वह पहले जैसा नहीं रहा उसने हमें छोड़ दिया और वो चला गया मैं अब उसे नहीं चाहती है अम्रुता ऐसा मत कहो जुनिया वाले जो कहना चाहिए पर तुम्हारा प्यार ज़रूर मिलेगा यह आसू पोश्ला व्रता तुमने जिससे प्यार किया है जिसके साथ जिन्दगी बिताना चाहती हो उसे तुम्हारा भाई लाकर रहेगा चंद्रू तुझे जो सजा देनी दे दे मुझे बंसूर है पर प्लीज मेरे साथ घर चल चंद्रू गलती मुझसे हुई है उसकी सजा मेरी बेहन को क्यों दे रहा है वो देन रात तेरी याद में रोती रहती है प्लीज मेरे साथ चल चंद्रू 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 मुझ आप कि अवड़ी तर्वाइब नहीं जाओंगा नहीं आने बाला चॉडू आप तो तो अधर तो अधर कि अधर नहीं यहाँ अधर वेंध्र अधर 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 कि अधे चोड़ना उपर किसके पगड़ना मैं तुझे बचा लूगा पुछ सदय हो रहां छोड़े मेरा हाथ चाहड़ उपर अचाहड़ अर्वेद अर्वेद नहीं मेरा हाथ नहीं छोड़ना थुरो शुरो अर्वें एलो नहीं कि अब पर दो कि अब आप कि अब कि अब कि अब कि अब कि मुझे यकीन था तु जरूर आएगा चल चलते हैं कि क्या वो वापस आ गया हाँ भाई मैंने अभे भी चंद्र को ट्रेन से उतरते हुए देखा पांच साल पांच साल हो गए पांच साल हो गए फिर भी वो मेरी जिन्दगी में तखल देने आ रहा है अभी झाल अर्विंद का बेटा कहा है जाओ क्या नम है तुम्हारा चंद्रू देखना चाहते हो कि अर्विंद कहा है अर्विंद को तुम्हार चाहते है जब हम लोग यहां इसके लाश को खाई से उठा कर लाएं तब हमें पुता चला कि यह मारा नहीं जिन्दा है उसके बाद हर मंदिर में माथ अटेका और तरह का इलाज करवाया लेकिन हमारा अर्विंद हमें वापस नहीं मिला अर्विंद देख मैं आया हूँ तेरा चंद्रू मुझे देख तो तेरा चंद्रू वापस आगया मेरी तरफ देख रहे हैं अर्विंद है यहां देखो वो हमेशा से चाहता रहा है कि अमृता का हाथ मैं तुम्हारे हाथ में देदू आज अर्विंद के सामने तुम दोनों का हाथ एक दूसरे के हाथ में देकर उसकी इच्छा पूरी करती हूँ यहां पूसरे के अर्विंद के उसकी इच्छा रहा है कि मैंने कहा था ना किसे मंगल सुत्र में ही पहनाूँगा और तुम इससे मिला रही हो तुमने वापस आने के हिंबत कैसे की अर्विन के इस हलत के लिए तुमीजिमेदार हो समझे तुमे इसके बास जिंदा रहने का कोई हख नहीं है है खूर थो मढर से हैं अब अर्विन की यह समय किए हालत सब्सक्राइब कर दिदेखो अर्विन तुम्हारी आंकों के सामने चंद्रु को मार रहें, ब्लीज उट जाओ ओठ आंविन बाइया, देखो बाइया, मुनोग आपको दोसको मारे, उचो बाइया छोड़ मुझे, छोड़ बाइया बाइया बाइया, उचो बाइया उचा प्लीज आर बेएंद, आर बेएंद बाइया फाः पाइया अ पाइया हर वारेंग तो बस्ता हुवची टो बस्ता हुवची भी बस्ता हुची लुची । झाल झाल चुरिटे हैं! अब फरिव एगा थे अगाँ अब अब एप एगाँ वे दो एगाँ मुखा रहा पूँच जगच ऑंच वाल प्लेज़ जगब्य वबण। है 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 है